नमस्कार, आदाब, मैं सुशील। The field के सुप्रीम कोर्ट सीरीज में आज हम बात करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी गलती हुई है। सुप्रीम कोर्ट का जो कोलेजियम है, मतलब जो जजों का नाम फाइनल करके सरकार के पास नियुक्ति के लिए भेजता है, उसमें एक नाम उन्होंने ऐसा नाम भेजा जो सीधे सीधे बीजेपी नेता, बीजेपी लीडर का नाम है। वैसे तो पेशेवर तौर पे वह वकील है और हम बात कर रहे हैं मद्रास की। आज ही दिन में केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की कोलेजियम के द्वारा जो नाम भेजे गए थे जज बनाने के लिए, तो एक नाम उन्होंने फाइनल किया मद्रास हाई कोर्ट में अतिरिक्त जज की नियुक्ति के तौर पर। वो नाम है chowkidar victoria gowri. आप समझ रहे हैं चौकीदार किसने कहा था? जो बीजेपी के सबसे बड़े नेता हैं हिंदुस्तान के, और जो हमारे प्रधानमंत्री भी हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने खुद को चौकीदार कहा था। हम बात कर लें चौकीदार victoria gowri की। 2019 में बीजेपी सदस्यता पर्व चला रही है तमिलनाडु के अंदर, उसमें ये अपने ट्विटर हैंडल पर लिख रही है, 31 अगस्त 2019 को मैंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया है, आप भी ज्वाइन कर लीजिए, एक नया भारत बनाना है, कॉल कीजिए eight nine eight zero eight zero eight zero eight zero. इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है कि एक बीजेपी नेता जो अपने ट्विटर हैंडल पे कह रही है कि आप भी बीजेपी ज्वाइन कर लीजिए, मैंने ज्वाइन कर लिया है, और उसको सुप्रीम कोर्ट की कोलेजियम 17 जनवरी 2023 को केंद्र सरकार के पास नाम भेज दी है कि आप इनको जज बना दीजिए, मद्रास हाई कोर्ट में अतिरिक्त जज बनाइए। और आज केंद्र सरकार की जो कानून मंत्री हैं किरेन रिजिजू, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे जानकारी दी कि victoria gowri को जज बनाया जा रहा है मद्रास हाई कोर्ट में। victoria gowri मद्रास हाई कोर्ट में केंद्र सरकार की तरफ से जो बहस होती है, ये केंद्र सरकार के मुद्दे पे जो बहस होती है, तो उसमें केंद्र सरकार का वो पक्ष भी रखती है, अतिरिक्त महान्यायवादी भी है। और victoria gowri अपने आप को राष्ट्रीय सचिव बीजेपी महिला मोर्चा का भी बताती है। ये आज की बात नहीं है, ये 2012 की मैं बात बता रहा हूँ। जो आरएसएस से जुड़ा, संघ से जुड़ा जो अंग्रेजी एक में मैगजीन निकलता है, एक पत्रिका निकलती है ऑर्गेनाइजर, उसमें ये जानकारी है कि victoria gowri भारतीय जनता पार्टी के महिला मोर्चा की राष्ट्रीय सचिव भी है, नेशनल सेक्रेटरी भी है। केरला की महिला मोर्चा बीजेपी की वो प्रभारी भी है और मद्रास हाईकोर्ट में वो प्रैक्टिस करती है और अभी केंद्र सरकार उनको अतिरिक्त महान्यायवादी के तौर पर वहाँ पे नियुक्त किए हुए हैं। तो क्या सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम को ही नहीं पता था? सुप्रीम कोर्ट के जो तीन जज, chief justice D Y Chandrachud, justice K M Joseph और जस्टिस संजय किशन कौल, इन तीनों ने जब नाम फाइनल किया, इन तीनों का नाम हम केंद्र सरकार में जज बनाने के लिए भेज रहे हैं, तो क्या इनको नहीं पता था? मैं कहता हूँ बिल्कुल पता था। सुप्रीम कोर्ट 2014 के बाद अपने जो फैसले लिखती है उसमें फैसलों का आप इनका नेचर देखिए कि किस प्रकार का ये फैसले लिखते हैं। एक जो हिंदू पॉलिटिकल मेजोरिटेरियन क्लास है या पार्टी कह लीजिए, उसको कहीं ना कहीं संतुष्ट करने के लिए फैसले लिखते हैं। बाबरी मस्जिद आप देख ही रहे हैं, बाबरी मस्जिद के फैसले भी लिखे गए, तो किसको संतुष्ट किया जा रहा था? और एक हार्वर्ड में जो पढ़ा लिखा क्लास है, मतलब अंग्रेजी का जो हिंदुस्तान में क्लास है, जो राइट टू फ्रीडम समझ रहा है, राइट टू एक्सप्रेशन समझ रहा है, बस सुप्रीम कोर्ट हार्वर्ड नुमा जो हिंदुस्तान में जो अंग्रेजी बोलने वाले हैं उनकी बात को समझ रहा है, और जो बहुसंख्यक हिंदुत्व की जो अपनी पॉलिटिक्स है या उस अपनी जो पावर है जो अभी सत्ता में है, उसको कहीं न कहीं खुश करने की कोशिश करता है। और इस लिहाज से मैं कहूँगा कि ये नाम कोई गलती से नहीं भेजे गए हैं, ये नाम बिल्कुल एक समझौतावादी तरीके से, एक तरफ सरकार जिस आइडियोलॉजी से, जिस विचारधारा से आ रही है उसको भी थोड़ी बहुत मतलब खुश रखें, और दूसरे तरफ हम ये भी कहें कि देखिए हम कितने संजीदा हैं आपके अधिकार, आपके न्याय के लिए। लेकिन इस क्रम में सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम को ये समझ में नहीं आई कि ये victoria gowri हैं कौन, ये क्या लिखती हैं सोशल मीडिया पे, इनकी विचारधारा क्या है। इनकी विचारधारा मैं आपको बताता हूँ क्या है। victoria gowri, आप हमेशा जब भी इनसे आप मिले या जब भी इनका कोई राइटअप आप देखें, उसमें ये इस्लाम और क्रिश्चियनिटी मतलब ईसाइयों के बारे में क्या इनके इनकी सोच है, वो आप देखिए जो मैं बताऊंगा। यूट्यूब वीडियो इनका अवेलेबल है, यूट्यूब पे इनकी सोच इस्लाम के बारे में और क्रिश्चियनिटी के बारे में, ईसाई के बारे में क्या सोच है, वो यूट्यूब पे इनका वीडियो पड़ा हुआ है। आप यूट्यूब में सर्च मारिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट किसका नाम जज बनाने के लिए भेज रही थी। केंद्र सरकार ने तो आज उनको जज भी बना भी दिया। इसमें तो केंद्र सरकार कहेगी मेरी कोई गलती नहीं है, ये तो सुप्रीम कोर्ट से नाम आए थे, सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम ने नाम भेजे थे, chief justice D Y Chandrachud, justice Sanjay Kishan Kaul और जस्टिस के एम जोसेफ। इनके वीडियो को सुप्रीम कोर्ट ने नहीं देखा था। इनके राइटअप इन्होंने क्या लिखे हैं और नाइजर में जो आरएसएस का अंग्रेजी मैगजीन है, पत्रिका है, उसमें क्या लिखा है दूसरे मजहबों के बारे में, उसको पढ़ना नहीं चाहिए था। ये क्या बोलती है। 2018 फरवरी का वो वीडियो है, टाइटल है कि हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति के लिए सबसे ज़्यादा खतरा क्या है। ये कहती हैं जिहाद और क्रिश्चियन मिशनरी, जिससे हमारे जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जजें हैं ना, लगभग उसमें से 75% क्रिश्चियन मिशनरी से ही पढ़ के निकले हैं। उस वो क्या लिखती है आपको उस वीडियो में कहते दिख जाएंगे, हालांकि वो वीडियो इंग्लिश में है। कहते हैं इस्लाम का मतलब उनकी समझ क्या है, हरा आतंकवाद, ग्रीन टेरर। इस्लाम मतलब हरा आतंकवाद, ग्रीन टेरर। एक तरफ तो नुपुर शर्मा ने जो भी रिमार्क्स दी उस पर एफआईआर हुई, और हम जज क्या नियुक्त कर रहे हैं, कौन सा जज नियुक्त कर रहे हैं, किस सोच के साथ वो जज आ रही है मद्रास हाई कोर्ट में, जो खुद कह रही है कि इस्लाम का मतलब होता है ग्रीन टेरर, हरा आतंकवाद, और ईसाई का मतलब, क्रिश्चियनिटी का मतलब उजला आतंकवाद, वाइट टेरर। ये मतलब इस सोच के साथ कोई जज बनेगा? रंगों की बुनियाद पे, मजहब की बुनियाद पे आप फैसला सुनाएंगे? और सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम ने मतलब इस तरह के लोगों को, इस तरह के सोच के लोगों को जज बनाने के लिए सिफारिश की थी। ये सुप्रीम कोर्ट पर बहुत बड़ा दाग लगा है, कोलेजियम पे दाग लगा है, उनकी सोच पे दाग लगा है। और क्या कहती हैं आगे, Christian group are more dangerous than Islam group. मतलब मुसलमानों का जो समूह है उससे खतरनाक है क्रिश्च ईसाइयों का समूह, वो ज़्यादा डेंजरस है।
और वो ये भी बताती है कि पूरे मद्रास में किस तरह से चर्च बने हैं, मंदिरों को तोड़ा गया है। मतलब इस इस तरह की विचारधारा, इस तरह की पृष्ठभूमि वाले लोगों का नाम सुप्रीम कोर्ट की कोलिजियम कैसे भेज सकता है? आपको हमको संदेह नहीं होगा जो तीन जजों की जो कोलिजियम है उन लोगों ने क्या नाम भेजा केंद्र सरकार को। फिर वो क्या बोलती हैं, both are equal dangerous in the context of love jihad. वो कहती हैं लव जिहाद जो है उसमें दोनों शामिल हैं, क्रिश्चियन और मुसलमान दोनों शामिल हैं, उनकी वजह से लव जिहाद हो रहा है। फिर वो क्या कहती हैं, पाँच जून को एक और इंटरव्यू देती है उसी यूट्यूब पे। यूट्यूब का नाम है भारत मार्ग, आप सर्च करेंगे भारत मार्ग, उस पर वो क्या कहती है, जो भरतनाट्यम डांस है उसका परफॉर्मेंस मतलब उसको अभिनीत नहीं किया जा सकता है क्रिश्चियन सॉन्ग पे, वो सिर्फ हिंदू सॉन्ग पे, मंत्रों पे ही अभिनीत होगा। आज जब सुप्रीम कोर्ट में राजू रामचंद्रन, एडवोकेट राजू रामचंद्रन, जब उनकी नियुक्ति हो गई, केंद्र सरकार ने लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास जानकारी दी कि हमने victoria gowri को मद्रास का अतिरिक्त मुख्य अतिरिक्त न्यायाधीश बना दिया है, एडिशनल जज के तौर पे हमने नियुक्त कर दिया है। राजू रामचंद्रन एडवोकेट पहुंचते हैं सुप्रीम कोर्ट और गुहार लगाते हैं चीफ जस्टिस से, ये आपने क्या किया, पता है कौन है? चीफ जस्टिस बहुत चक्के हो जाते हैं, कहते क्या हुआ? तब इनका जो राइटअप है, इनका जो सोच है, मतलब इनकी जो सोच है गौरी, victoria gowri की, उस सोच के बारे में बताते हैं। अब बजाबता इनके ट्विटर हैंडल पे फोटो के साथ इन्होंने मैसेज किया है कि मैंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया है, आप भी बीजेपी ज्वाइन कर लें, एक नया भारत बनाना है, सदस्यता पर्व हम मना रहे हैं, बीजेपी का सदस्यता पर्व मनाना है। सीनियर एडवोकेट जब राजू रामचंद्रन पहुंचते हैं कि तो chief justice of India D Y Chandrachud कहते हैं कि हमा, हमारी जो कोलेजियम है, मतलब जो कमेटी है, इसको सरल भाषा में आप समझ लीजिए, आम भाषा में कोलेजियम थोड़ा लीगल वर्ड है, कानूनी शब्द है, इसको आम भाषा में ऐसे समझ लीजिए कि एक कमेटी है जो फैसला करती है कौन जज बनेगा नहीं बनेगा। उसी के बारे में बता रहे हैं कि हमारी जो कोलेजियम जो है उसने मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के अनुमोदन पे इनका नाम सरकार के पास भेजा था, victoria gowri का।
तो मतलब ये हुआ कि जो चीफ जस्टिस हाईकोर्ट का जो भी जो चीफ जस्टिस जो भी नाम भेजेगा, आप उसको समझेंगे नहीं कि क्यों भेजा जा रहा है, कौन सी बड़ी बात है। पहले भी तो लोग आते ही रहे हैं। जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा है आरएसएस से, आदर्श कुमार गुप्ता है। अभी हिजाब केस में जिस तरह से जस्टिस हेमंत गुप्ता ने कमेंट किया, वो तो उसी आरएसएस से होके आ रहे थे, लेकिन वो सीधे सीधे तौर पे नहीं आ रहे थे। पहले फर्क था कि सीधे सीधे तौर पे पार्टी ज्वाइन करके लोग नहीं जज बन रहे थे, लेकिन अब तो हद हो गई कि अब तो सीधे पार्टी जो बीजेपी का नेता है उसी को आप जज बना दे रहे हो। जो ये सोच के चल रहा है कि इस्लाम मतलब आतंकवाद, क्रिश्चियनिटी मतलब आतंकवाद, सिखिज्म मतलब आतंकवाद, कपड़े का मतलब आतंकवाद, रंग कलर का मतलब आतंकवाद, खाने का मतलब आतंकवाद। हमारी न्यायपालिका में अगर ऐसे जज आ जाती हैं या ऐसे जज आ जाते हैं तो फिर मस्जिद क्यों नहीं गिरेंगे, फिर चर्च क्यों नहीं गिरेंगे? क्योंकि इनको ऐसे लोगों को तो कलर, रंग, वेशभूषा, भाषा, इन सब में आतंकवाद दिखता है। मतलब जितनी विभिन्नता हमारे मुल्क में है उस सब में इनको आतंकवाद दिखता है। नहीं तो आप हमारे जैसा सोचने लगी आतंकवाद खत्म हो जाएगा। हैरानगी की बात है कि हमारे चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को भी समझ में नहीं आया, या आया तो बताना नहीं चाहते हैं। अब ये कह रहे हैं कि मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हमें नाम भेजा था तब हमने फाइनल किया। तो क्या आप उसको परखेंगे नहीं नाम भेजने से पहले? पहले भी जो नाम भेजे और नियुक्त नहीं किए गए, सौरभ कृपाल, अभी अभी कुछ ही दिनों के पहले की तो बात है, केंद्र सरकार के इंटेलिजेंस की रिपोर्ट को आपने पब्लिक डोमेन में रखा कि देखिए ये चाहते हैं कि ऐसे जज नियुक्त नहीं हो, प्रधानमंत्री पे जो मतलब आलोचनात्मक कोई कमेंट करे या आर्टिकल लिखे, सरकार नहीं चाहती है कि ऐसे लोग जज बने। आपने तो आर्टिकल 19 का हवाला दिया, 21 का हवाला दिया, आर्टिकल चौदह का हवाला दिया, क्यों नहीं बनाए जा सकते? इस बोलने के समय तो संविधान आज़ादी देता है। तो इसमें क्या भारत सरकार ने इंटेलिजेंस का रिपोर्ट आपसे शेयर नहीं किया था? मतलब सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम से शेयर नहीं किया था? अगर शेयर किया था तो क्या ये इस इस रिपोर्ट में ये जिक्र नहीं है कि बीजेपी की नेता है? क्या ये जिक्र नहीं है कि यूट्यूब पे इन्होंने इस्लाम और क्रिश्चियन नीति के बारे में क्या बोला है? क्योंकि अगर हर चीज़ उपलब्ध है, क्विंट में अगर सौरभ कृपाल या दूसरे जजों ने जो लेख लिखे अगर वो उपलब्ध है और इंटेलिजेंस के रिपोर्ट में अगर ये जिक्र है, तो क्या इंटेलिजेंस की रिपोर्ट में ये जिक्र नहीं कि victoria gowri कौन है?
क्या ये जिक्र नहीं है कि victoria gowri ट्वीट करके कह रही है कि बीजेपी हमने ज्वाइन कर लिया, आप ज्वाइन कर लीजिए? या तो आप के पास इंटेलिजेंस का रिपोर्ट नहीं पहुंचा, या पहुंचा तो आपने जानबूझ के नज़रअंदाज किया। ये दाग है सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम पे, खासकर चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ पे। पता नहीं सुप्रीम कोर्ट इस दाग को कैसे धोएगी। हालांकि कल फिर सुनवाई है और कल की सुनवाई में क्या होता है, लेकिन न्यायपालिका हमारी जो है वो एक पार्टी के लोगों को सौंपी जा रही है। जैसे हिंदुस्तान के बारे में अडानी ने ठीक कहा, हिंदुस्तान का मतलब क्या है? हम ही तो हैं हिंदुस्तान, हम ही तो भारत है। जैसे Indira is India, India is Indira, वैसे ही तो अब बीजेपी बिल्कुल अपने उस पर कानून मंत्री ने तो ठीक ही कहा था कि सरकार का हस्तक्षेप होना चाहिए न्यायपालिका में जजों की नियुक्ति में। लेकिन हस्तक्षेप का क्या मतलब है कि सीधे सीधे आप बीजेपी नेता को ही जज बना देंगे? कल तो फिर कोई कम्युनिस्ट पार्टी का आएगा उसको आप जज बना देंगे, कांग्रेस का आएगा उसको जज बना देंगे। बंद कर दीजिए न्यायपालिका। आप आरएसएस से सीधे सीधे मोहन भागवत ही आ जाए, उन्हीं को आप मुख्य न्यायाधीश बना दीजिए किसी हाई कोर्ट का, फिर वो बाद में चीफ जस्टिस बन जाए हिंदुस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया।